Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमारे यहाँ रोटियाँ बच जाती हैं और हम उन्हें फेंक देते हैं, बासी रोटी समझ के हम उसे खाते नहीं। बट आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक Leftover Recipe. जी हाँ, ये Roti Pinwheel की रेसिपी है। सही सुना आपने, Roti Pinwheel. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रंची, क्रिस्पी और बहुत ही यमी बची हुई बासी रोटियों से Roti Pinwheel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास है यहाँ कुछ रात की बासी रोटियाँ और साथ ही हमने ले लिए हैं कुछ बॉयल्ड पोटैटोज़। इन पोटैटोज़ को हमने बहुत अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हमें इन्हें अच्छे से मैश कर लेना है, इनका कोई भी मोटा टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। बहुत ही अच्छे से इसे मैश करें किसी स्पून से, फोक से या फिर मैशर से। तो चलिए हम इसमें डालते हैं आधा छोटा चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ले सकते हैं। साथ ही साथ अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च का पाउडर। तो लीजिए, लाल कुटी हुई मिर्च का पाउडर हमने इसमें डाल दिया है। और इसके साथ ही साथ इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाले से थोड़ा स्पाइसी फ्लेवर आता है इसमें, तो गरम मसाला इसमें ज़रूर डालें, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच चाट मसाला और अब आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ धनिया। और इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे कुछ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और हम इसे, जो हमारा आलू का बैटर है, इसे हम बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है एक चम्मच मैदा और उसमें हमने थोड़ा सा पानी डालकर उसकी एक पेस्ट सी बना ली है। लिमिटेड सा पानी डालना है इसमें, जिसे हम करते हैं साइड में। अब हमने लेनी है रोटी, जो हमारे पास बची हुई रोटी है, इस रोटी पे हम लगाएंगे अपना आलू का जो बैटर था वो। इस बैटर को हम ना स्पून की हेल्प से बिल्कुल पतला पतला रोटी पर फैला लेंगे और ध्यान से रोटी का एक साइड ना, एक कॉर्नर हम बिल्कुल खाली छोड़ देंगे, क्योंकि यही वो कॉर्नर है जिस पे हमें जो हमने मैदे की पेस्ट बनाई है ना, उस पेस्ट को लगाकर हमें इसे, इस रोल को यहाँ पर बंद करना है। ठीक है, तो इस कॉर्नर को हम बिल्कुल एम्प्टी छोड़ देंगे, यहाँ पर हम कोई बैटर ध्यान से नहीं लगाएंगे। तो अब हम रोटी को बहुत ही केयरफुली मोड़ते हैं। मैं ये अपनी रात की बची बासी रोटियों से बना रही हूँ। आप अगर खाना चाहें और स्पेशल बनाना चाहें तो आप इसे ताज़ी रोटियाँ बनाकर कुछ देर में उसे ठंडा करके भी उसे बना सकते हैं। तो चलिए हम इस तरह से यहाँ पर मैदे की इस पेस्ट को लगा देंगे और इसे यहाँ पर रोल कर कर थोड़ी देर के लिए, एक से दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही रख देंगे ताकि वो वहाँ पर पेस्ट हो जाए। इसी तरह हम अपनी बाकी रोटियाँ भी बना लेंगे। तो देखिए, हमने बाकी रोटियों के भी रोल बना लिए हैं और हमें इस तरह से इसको Pinwheel शेप में, सर्कल में गोल गोल कट कर लेना है। तो हम अपनी सभी रोटियों को इस तरह से बहुत बड़े टुकड़ों में कट ना करें जो बीच से कच्चे रह जाएं। तो आप आराम से इन्हें बहुत ही केयरफुली आराम से इन्हें कट करिए।
अब जो बची हुई ये मैदे की पेस्ट है ना, इसे हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, ये हमारे बहुत काम की है। तो इसको हम करेंगे एक बड़े बोल में शिफ्ट और इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी। पानी डालकर ना हम इसकी पतला बैटर बना लेंगे, बिल्कुल लम्स फ्री, बिल्कुल पतला सा बैटर बना लेंगे, जिसे हमें जो पिनवेल्स है ना उसके ऊपर हमें इसे कोट करना है, जिससे वो बहुत ज़्यादा ऑयल को ऑब्जर्व ना करे। ठीक है, तो हम इसे एक पतला बैटर बना के इसको करेंगे अलग। तो बस देखते हैं अब आगे हमें क्या करना है। ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है और हमारे सारे पिनव्हील्स भी कट के बिल्कुल तैयार हैं। तो अब इस एक एक Pinwheel को हम फोक की हेल्प से इस जो हमने मैदे का जो बैटर बनाया है ना, जो डिप बनाई है, इसमें हम करेंगे डिप और इसे एक बहुत ही केयरफुली हम गर्म ऑयल में तलने के लिए रख देंगे। तो हम इसी तरह से अपने बाकी सारे पिनव्हील्स भी गर्म ऑयल में डाल लेते हैं फ्राई होने के लिए। तो हमें इसे शैलो फ्राई करना है, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट शैलो फ्राई इज़ ठीक है। तो देखिए हमारे जो पिनव्हील्स हैं वो बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। इन्हें फोक की हेल्प से आप दोनों तरफ से पलट पलट कर अच्छे से इसको पका लीजिए, अच्छे से इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लीजिए। बस हमारे पिनव्हील्स बिल्कुल रेडी हैं, हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये बहुत अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं। चलिए हम इन्हें एक डिश पे, एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं गाइस, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको ये कैसे लगते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। गाइज़ अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली रिलेटिव्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें।